Hi friends, welcome back to another video. And sorry guys, मैं एग्जाम की वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पाया काफ़ी टाइम से। अब कंटिन्यू अपलोड हुआ करेंगी वीडियो, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे udiliv तीन सौ एम जी टैबलेट के बारे में, जिसके अंदर ursodeoxycholic acid नाम का साल्ट होता है, जिसको सेकेंडरी बाइल एसिड भी बोला जाता है, जो कि हम कह सकते हैं कि एक प्रकार का डिजोल्विंग एजेंट होता है। डिजोल्विंग एजेंट की तरह ये वर्क करता है। ये जो आप स्क्रीन पर टॉपिक की लिस्ट देख रहे हैं, डिटेल यूसेज वगैरह, इन्हीं टॉपिक्स के अंदर हम इसकी जानकारी को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं डिटेल्स बिना टाइम वेस्ट किए। फ्रेंड्स, ये अर्सोडिऑक्सीकोलिक जो है ये एक प्रकार का अर्सोडाइल होता है। हमारी बॉडी में जो बाइल जूस बनता है, जो कि हम ये जो लिपिड्स खाते हैं, वसा यानी कि फैट वाली चीज़ें जो खाते हैं, जो फैट हमारी बॉडी में जाता है, ये उसको डाइजेस्ट करने का एक एसिड बनता है हमारी बॉडी के द्वारा, जो लीवर बनाता है और गॉल ब्लैडर में जो स्टोर कर दिया जाता है उसको कुदरती तौर पर। तो ये जो ursodeoxycholic acid होता है एक प्रकार का बाइल जूस का ही सब्सटीट्यूट होता है, यानी कि बाइल एक तरह का आर्टिफिशियल बाइल जूस भी हम इसको कह सकते हैं। जैसे किसी बॉडी जैसे किसी की बॉडी में बाइल जूस कम बन रहा है या गॉल ब्लैडर में किसी स्टोन की वजह से या किसी ब्लॉकेज की वजह से मतलब आपका बाइल पूरी तरीके से काम नहीं कर पा रहा है, तो उसको अलग से एक बाइल जूस की ज़रूरत पड़ पड़ अगर पड़ेगी तो उसके प्रयोग के लिए इसको दिया जाता है। ये अलग अलग जानवरों के बाइल जूस से बनने वाली एक टैबलेट होती है, मतलब इसको लैब में सिंथेसाइज करके एक टैबलेट की फॉर्म में बना लिया जाता है। एक तरह का ये आर्टिफिशियल बाइल जूस ही होता है। जान लेते हैं इसकी यूसेज। ये गोल ब्लैडर के स्टोन यानी कि पथरी, जो कोलेस्ट्रॉल जम जाता है यानी कि चर्बी जो जम जाती है उसकी वजह से स्टोन बन जाते हैं कभी कभी कोलेस्ट्रॉल के आपके गोल ब्लैडर के अंदर। ये उसको घुलाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये एक डिजोल्विंग एजेंट की तरह वर्क करता है। एक्सेसिव कोलेस्ट्रॉल को डाइजेस्ट करने के लिए, यानी कि एक्सेसिव ज़्यादा हम किसी मात्रा में चर्बी का प्रयोग करते हैं, वसा का, तो उसको भी डाइजेस्ट करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसी तरह फैटी लीवर को ट्रीट करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। इसी तरह liver cirrhosis, liver sclerosis, cholangitis और जॉन्डिस, लीवर डिसफंक्शन वगैरह जैसी परेशानियों में इसका यूज़ किया जाता है। और अदर लीवर लीवर से रिलेटेड डिसीज़ के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। बाकी डॉक्टर्स अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग भी किसी और डिसीज़ में भी आपको इसको प्रिस्क्राइब प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, तो वो डॉक्टर्स अपना आप डिसाइड करेंगे, ठीक है। जान लेते हैं इसकी डोज। अगर डोज की हम बात करें, इसकी यूजुअल डोज की अगर हम बात करें तो आठ से दस एम जी पर के जी एक दिन के हिसाब से लेकर तेरह एम जी से पंद्रह M G per K G body weight के हिसाब से छोटी छोटी डोज में डिवाइस करके दिन में तीन से चार बार तक भी दिया जा सकता है, ठीक है। लाइक एक सौ पचास एम जी की अगर टैबलेट है तो वो चार टैबलेट दिन में एक बार से लेकर तीन चार डिवाइडेड डोजेज में भी तीन चार बार में दी जा सकती है। इसकी मेन डोज तो आपकी मेडिकल कंडीशन पर ही डिपेंड करती है। वैसे तो बिना प्रिस्क्रिप्शन के तो आपको लेनी नहीं है इस टैबलेट को। बाकी नॉर्मल डोज की हम बात करें अगर, जैसे बच्चों में छः से अट्ठारह साल तक के बच्चों में इसकी डोज बीस M G per K G body weight से लेकर एक दिन की, और ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर इसकी डोज को तीस M G per K G body weight के बॉडी वेट के हिसाब से भी एक दिन के लिए डिसाइड कर सकते हैं।
ये डोज दिन में कई बार से, मतलब एक बार से लेके छोटी छोटी डिवाइस में से करके दो डिवाइड करके छोटी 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 डोज में दिन में दो से तीन बार या चार बार तक में भी दी जा सकती है। इसकी ओवरडोज की अगर हम बात करें तो ओवरडोज इसकी पेशेंट के लिए घातक भी हो सकती है। इसकी ओवरडोज लेने से पेशेंट को हेपेटाइटिस भी हो सकता है, प्यूराइटिस भी हो सकता है, cholangitis, ascites, liver cell failure, bile duct syndrome, severe watery diarrhoea हो सकता है, नमूनिया बन सकता है, इंटर इंटरस्टाइटल लंग डिसीज़ हो सकती है, कन्वल्सन आ सकते हैं आपको, ठीक है, और इसी तरह के और भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो इसकी डोज अपने प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग ही लेने की कोशिश करें, ठीक है। बात करते हैं मिस्ड डोज के बारे में। यदि आपसे इसकी कोई डोज मिस हो गई है तो इस कंडीशन में आप जब भी जैसे भी इसकी डोज आपको लेने याद आ जाए तभी ले सकते हैं। अगर तब तक नेक्स्ट डोज का टाइम हो गया है तो नेक्स्ट टाइम में डबल डोज ना लें, जो आपकी नेक्स्ट वाली है बस उसी से डोज को कंटिन्यू लेते रहें, ठीक है। बात करते हैं मोड ऑफ एक्शंस के बारे में कि ये कैसे काम करती है। ये एक डिसॉल्विंग एजेंट की तरह वर्क करता है, मतलब कि आपके ब्लड के अंदर की जो चर्बी होती है, कोलेस्ट्रॉल जिसको बोलते हैं, उसको घुलाकर कम करता है, जिससे गोल ब्लैडर स्टोन जो कोलेस्ट्रॉल की जमने की वजह से बन रहे थे वो घुलकर निकलने लगते हैं, ठीक है। ये बाइल के टॉक्सिक इफेक्ट को भी कम करके काम करता है, जिससे कोलिन जिससे कोलिंजियोसाइट की रक्षा होती है, जिसकी वजह से कोलिंजाइटिस की प्रॉब्लम कम होने लगती है, ठीक है। जान लेते हैं इसकी प्रिकॉशंस यानी कि सावधानियाँ। ये टैबलेट लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें, क्योंकि अभी तक इसकी रिसर्च में लिमिटेड सेफ्टी डाटा ही अवेलेबल है। इसको खाली पेट और खाने के बाद दोनों तरीके से लिया जा सकता है। बात करते हैं प्रेगनेंसी में। प्रेगनेंसी में सिर्फ अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही यूज़ करनी है आपको इस टैबलेट को। यदि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं लेकिन प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं तो भी अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दें। और इसी तरह ब्रेस्ट फीडिंग में हम देख लेंगे तो ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली महिलाएं भी सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के कंसल्ट पर ही इसको यूज़ करें। ड्राइविंग में अगर हम बात करें तो इसके लेने के बाद ड्राइविंग करना सेफ़ है, ऐसा कोई प्रूफ अवेलेबल नहीं है इसका कि इसके बाद आपको dizziness वगैरह होगी। बाकी अदर कंडीशंस अगर आप मान लो जो भी ये टैबलेट लेगा, जाहिर है कि वो बीमार तो हो गई, तो आप अगर आपको पहले ही dizziness वगैरह हो रखी है तो आप प्लीज़ ड्राइविंग ना करें तो सेफ़ होगा। अल्कोहल के साथ अगर देख लेते हैं, अल्कोहल कंज्यूम अगर आपने कर रखी है तो भी इसको लेने से पहले डॉक्टर की एडवाइस ज़रूरी है, क्योंकि इसका अल्कोहल के साथ भी लिमिटेड सेफ्टी डाटा ही अवेलेबल है अभी तक की रिसर्च में। और यदि आपको आप रेगुलर अल्कोहलिक हैं तो भी अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दें, ठीक है। जान लेते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस। अगर आप ursodeoxycholic के किसी भी ursodeoxycholic जो एसिड है इसके इस ग्रुप के या इससे आपको Allergy है तो इसको बिल्कुल ना यूज़ करें। अगर आप लीवर या इंटेस्टाइन की एक कंडीशन से पीड़ित हैं जिसमें बाइल का सर्कुलेशन कम हो जाता है या ब्लॉक हो जाता है बाइल, इंटेस्टाइन में पहुंचना, तो भी इसका यूज़ ना करें। गोल ब्लैडर में सूजन, इन्फ्लामेशन की शिकायत है, अगर गोल ब्लैडर के गोल ब्लैडर आपका ब्लॉक हो रखा है या बाइल डक्ट ब्लॉक हो रखी है तो इस पेशेंट इस तरह के पेशेंट ना इसको यूज़ करें तो अच्छा है। अगर आपको लीवर की एक बीमारी है जिसमें आपका गोल ब्लैडर वर्क करना, अपना काम करना बंद कर देता है, जिसको नॉन फंक्शनल गोल ब्लैडर भी कहते हैं, वो भी पेशेंट इसका यूज़ ना करें। अगर हाल फिलहाल में आपकी इंटेस्टाइन की किसी भी प्रकार की कोई सर्जरी हुई है तो भी इसका यूज़ आप ना करें। अगर आपको स्टोमक और इंटेस्टाइनल के इंटेस्टाइनल में अल्सर की परेशानी है, जो छाले वगैरह हो जाते हैं, वो भी इसका यूज़ ना करें वो पेशेंट। जान लेते हैं ड्रग इंटरेक्शंस। कुछ मेडिसिन आप इस टैबलेट के साथ में नहीं ले सकते हैं, जैसे कि एंटासिड वगैरह, डाइजीन जो टैबलेट होती है, एंटासिड सस्पेंशन भी आते हैं। एंटासिड मेडिसिन इस टैबलेट के साथ इसका इफेक्ट कम कर देगी जो एंटासिड मेडिसिन आप ले रहे हैं, तो इन दोनों में कम से कम दो से तीन घंटे का गैप रखना चाहिए। कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स वगैरह जो होती हैं वो भी इस टैबलेट के साथ में नहीं लेनी चाहिए। कुछ मेडिसिन इस टैबलेट की एब्जॉर्प्शन को अफेक्टेड करती हैं, जैसे चारकोल और कुछ मेडिसिन लाइक सिप्रोफ्लोक्सिन जो एंटीबायोटिक होती है, और इम्यूनोसप्रेसेंट होती हैं कुछ जैसे साइक्लोस्पोरिन्स, वो भी इस टैबलेट के साथ नहीं लेना चाहिए। कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाली मेडिसिन होती हैं जैसे एटोरवास्टेटिन और डेप्सन, तो इन टैबलेटों को भी इसके साथ में यूज़ ना करें, ठीक है। इंटरेक्शंस हो सकते हैं, ये आपको नुकसान दे सकती है एक साथ यूज़ करने पर। जान लेते हैं लास्ट में इसके साइड इफेक्ट। इसके कुछ कॉमन से साइड इफेक्ट होते हैं, ज़्यादा कोई खास इसके साइड इफेक्ट है नहीं। नोजिया, वोमिटिंग या डायरिया वगैरह ही हो सकता है बस। बाकी अगर कोई सीवियर साइड इफेक्ट या कोई खान इसको टैबलेट को लेने के बाद आपको कोई रिएक्शन देखने को मिलता है तो तुरंत अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करें, उसे टैबलेट को डिसकंटिन्यू कर दें तभी। जान लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। ये टैबलेट आपको पैंतालीस रुपये से पचास रुपये तक एक टैबलेट मार्केट में मिल जाएगी। इसके अलग अलग ब्रांड भी मार्केट में अवेलेबल है होते हैं, तो प्राइस थोड़े बहुत ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, पर सबसे अच्छा रिजल्ट जो है इसमें udiliv टैबलेट का ही देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स ये थी जानकारी udiliv तीन सौ एम जी टैबलेट के बारे में। I hope आपको रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बेल आइकन को दबाएं, जिससे आपको मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी मिलती रहे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care my brothers and sisters.